नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे कि लोग क्यों आतंकवादी बन जाते हैं। उनके आक्रामक व्यवहार के कारण। हमारे जहन में प्रश्न आता है कि आक्रामक व्यवहार जन्मजात होता है या आसपास के माहौल से होता है। आक्रामक व्यवहार के अनेक कारणों में अनुवांशिक भी हो सकता है। एक मानवीय कोशिकाओं में क्रोमोसोमों के जोड़े विद्यमान होते हैं, एक्स एक्स महिलाओं में और वाई एक्स वाई पुरुषों में होता है। इस विषय पर डॉक्टर बुर्नर के अस्पताल में एक महिला विचित्र समस्या लेकर आई। उसकी समस्या थी कि उसके परिवार के पुरुष सदस्य आपराधिक प्रवृत्ति और मानसिक दुर्बलता के शिकार थे। उस स्त्री के परिवार की वंशावली बनाने पर नौ व्यक्तियों के संबंध में ऐसी ही बातें सामने आई। उस स्त्री के परिवार के कुछ पुरुषों के एक्स क्रोमोसोमों में कुछ दोष था जो उत्तेजनापूर्ण व्यवहार को नियंत्रित करने वाले एंजाइम को निष्क्रिय कर देता है। अनुवांशिक दोष क्या है? यह एक विशेष gene monoamine oxidase A M A O A नामक एंजाइम के लिए कोडित होती है। इस एम ए ओ ए नामक एंजाइम का काम तीन प्रमुख न्यूरोट्रांसमीटर रसायनों को तोड़ता है, जो तंत्रिकाओं के प्रसारण को तेज या धीमा कर देते हैं। इनमें से एक है नॉरएपिनेफ्राइन, जो रक्त दाब और शारीरिक क्रियाशीलता को तोड़ता है। अन्य दो न्यूरोट्रांसमीटर रसायन हैं सीरोटोनिन और डोपामीन। अनुवांशिक दोष है क्या? सीरोटोनिन और डोपामीन दोनों व्यक्ति के मूड और क्रियाशीलता को नियंत्रित करते हैं। इस प्रकार एमएओए के ही मानसिक विकलांगता और आक्रामक व्यवहार जैसे दोषों से संबंधित होने की संभावना बढ़ गई। वैज्ञानिकों का अनुमान है कि न्यूरोट्रांसमीटर रसायनों की शाखा एक ऐसे जैव रसायन को जन्म देती होगी जो लोगों को हिंसा के लिए उकसाता है। उम्मीद है।